हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है आपके YouTube channel creative study AK पर। आज भाई मैं आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूं और इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोगों का जो ईवीएस का एग्ज़ाम है वो कब होगा। उसके अलावा भाई आप लोगों को कल से एक नोटिस मिल रहा होगा जिसके अंदर आप लोगों को सब्जेक्ट के अंदर दिखाई दे रहा होगा कि जो डिस्टेंस और प्राइवेट स्टूडेंट है उनका एग्ज़ाम तीन अक्टूबर को होगा। उसके अलावा भाई बात आती है कि जो रेगुलर स्टूडेंट है, जो रेगुलर स्टूडेंट है या जो रीअपियर के स्टूडेंट है उनका ईवीएस का एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। उसके बाद भाई इसके अंदर नोटिस के अंदर आप लोगों ने एक चीज़ और नोटिस की होगी कि बोल रखा है भाई आप लोगों को पचास रुपये सबमिट करने होंगे। अब बात आती है कि ये पैसे कहाँ सबमिट करने हैं, कैसे सबमिट करने हैं, प्रैक्टिकल्स कहाँ देनी है। तो आप लोगों के जितने भी डाउट है ना भाई इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाला हूँ। कंडीशन क्या है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। उसके अलावा भाई चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं अपडेट लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। उसके अलावा भाई अब आप लोगों को रेगुलर अपडेट मिलती रहेगी। कुछ प्रॉब्लम हो गई थी उस कारण से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था, बट अब आप लोगों को रेगुलर अपडेट मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब बात कर लेते हैं भैया आप इस नोटिस के बारे में। तो ये नोटिस आप लोगों ने देख भी लिया होगा, तो मैं इसको अच्छी तरह एक्सप्लेन करता हूँ आप लोगों को। तो पहली बात भाई इस नोटिस का जो सब्जेक्ट है ना उसके अंदर लिखा हुआ है conduct of examination in the subject of environmental studies यानी कि EVS of distance education and private candidate of annual system to be held on तीन दस दो हज़ार बीस फॉर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज। यानी कि इस नोटिस के सब्जेक्ट में सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि ये जो पेपर है ना सिर्फ डिस्टेंस और प्राइवेट कैंडिडेट्स का होगा। बट मैं आप लोगों को बता दूं भाई, सिंपल सी ये बात है कि जितने भी स्टूडेंट हैं और उन्होंने अभी तक ईवीएस का पेपर नहीं दिया है तो ये सभी का पेपर तीन तारीख को होने वाला है भाई। अब बात आती है कि इसका सब्जेक्ट तो डिस्टेंस और प्राइवेट वालों के लिए है, तो और का आप कैसे कह सकते हो कि सभी का तीन तारीख को होगा। तो भाई उसके लिए आप लोग ये देखो, I am to inform you that the examination in the subject of environmental studies for the students of B A slash B com slash B C A first year etcetera, यानी कि इन कोर्सेज का तो इसने नाम ले दिया, उसके बाद इसने बोल दिया एक्सेट्रा, यानी कि जितने भी यूजी के यानी कि अंडर ग्रेजुएट के कोर्सेज हैं उन सभी का। उसके बाद इन्होंने एक लाइन और लिखी है एंड अदर क्लासेस, यानी कि कोई भी क्लास हो आप लोगों की सभी का एग्ज़ाम तीन तारीख को होगा, ठीक है, फर्स्ट ईयर की। उसके बाद भाई इन्होंने बोल रखा है सेकंड एंड थर्ड ईयर, जो सेकंड और थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं In case any candidate has not passed this exam paper in first year is to be held on तीन दस दो हज़ार बीस। यानी कि इस लाइन के अंदर ये साफ साफ बोल दिया है भाई, या तो आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो यूजी के किसी भी कोर्स के, या आप सेकंड और थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो और आपने अभी तक, आई रिपीट, आपने अभी तक एग्ज़ाम नहीं दिया है किसी कारणवश, या तो आप फेल हो गए या वो एग्ज़ाम आपने नहीं दिया, तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम है भाई वो तीन दस दो हज़ार बीस यानी कि तीन अक्टूबर को होगा। तो ये कंफर्म है भाई, जितने भी ईवीएस के स्टूडेंट हैं और उन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया है तो उनका पेपर तीन तारीख को, तीन अक्टूबर को होगा, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट लाइन इन्होंने जो पचास रुपये वाली बोली है ना, वो चीज़ें क्या है वो आप लोगों को इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। In this regards it is stated that as per rule every candidate is required to pay R S पचास for evaluation of answer book and viva on project report. यानी भैया आप लोगों को पता होगा कि आप लोगों को ईवीएस का एग्ज़ाम देना होता है, साथ में आप लोगों का वाइवा भी होता है और आप लोगों को प्रैक्टिकल भी सबमिट करनी होती है। तो यूनिवर्सिटी ने बोला है इस सारे प्रोसीजर के लिए जो भी स्टूडेंट ईवीएस का एग्ज़ाम देगा भाई उसको पचास रुपये देने होंगे, ठीक है। उसके बाद इन्होंने लिखा है since the project report are to be submitted by the concerned student which will be accepted by the evaluators of the concerned colleges. यानी कि इसके अंदर ये बोला है कि जो आप लोगों की प्रोजेक्ट फाइल है या जो आप फाइल बनाते हो ईवीएस के लिए, या आप लोगों का जो भी मैटर है प्रोजेक्ट रिपोर्ट का, वो आप लोगों को कॉलेज में सबमिट करवाना है। Hence it is hereby requested to all the coordinators of spot evaluation centre created for the evaluation of UG annual courses that they will inform all the concerned student to deposit their reports through speed post slash registered register post slash courier or any other electronic mode such as email slash WhatsApp along with fees of RS 50 to the concerned college and viva of the students to be conducted through online mode only. तो इसके अंदर ये बोला है भाई, यूनिवर्सिटी ने ये बोल दिया कि हम ये जो सारी जिम्मेवारी है ना ये कॉलेज के ऊपर छोड़ते हैं भाई। कॉलेज को स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म करना होगा कि उनको अपनी जो प्रोजेक्ट फाइल है वो कैसे सबमिट करवानी है, ठीक है, जो फाइल प्रिपेयर की उन्होंने वो कैसे सबमिट करवानी है। उसके अलावा भाई एक लाइन देखी होगी आप लोगों ने, इन्होंने ये बोला है कि आप लोग स्पीड पोस्ट के थ्रू भेज सकते हो, रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू भेज सकते हो या कोरियर के थ्रू भेज सकते हो। और उसके अलावा इन्होंने एक ऑप्शन और दिया है electronic mode such as email, WhatsApp along with पचास। यानी कि आप लोगों को क्या करना है, इन किसी भी मोड में आप लोगों को अपनी प्रैक्टिकल फाइल सबमिट करवानी है, साथ में पचास रुपये भी देने हैं। ये आपको कौन बताएगा, ये आपको अपना कॉलेज बताएगा जिस कॉलेज के अंदर आप लोगों का एग्जाम होगा, ठीक है।
उसके बाद भाई लास्ट में एक लाइन लिखी है, and viva of these student will be got conducted through online mode only, यानी कि जो ये स्टूडेंट है इनका जो वाइवा है ना वो ऑनलाइन होने वाला है। इसके लिए भाई क्या जानकारी है, जो वाइवा वगैरह है वो आप लोगों को सारी जानकारी कौन देगा, कॉलेज देगा। तो भाई ये नोटिस अभी तक अगर बात की जाए तो हाफ है। तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप जस्ट दो से तीन दिन, दो से तीन दिन वेट कर लें भाई, आप लोगों को कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। ये पचास रुपये वाला जो चक्कर है ना, मैंने आप लोगों को समझा दिया। बाकी आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहे होंगे कि प्रैक्टिकल सबमिट कहाँ करनी है, पचास रुपये कहाँ जमा करवानी है, पेपर कैसे होगा, पेपर ऑनलाइन होगा भाई, पहली जानकारी मैं आपको बता दूं। उसके अलावा जो प्रैक्टिकल फाइल्स हैं वो कैसे सबमिट होगी, जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो कैसे सबमिट होगी, उसके अलावा हमारा वाइवा ऑनलाइन कब होगा, तो उससे रिलेटेड जो यूनिवर्सिटी है वो कंप्लीट गाइडलाइंस देने वाली है। तो जस्ट आप लोगों को क्या करना है, वेट करना है यूनिवर्सिटी जब तक कोई नोटिस जारी नहीं करती। तो I think भाई आप लोगों के जो डाउट्स थे ईवीएस के एग्ज़ाम को लेके, प्रैक्टिकल्स को लेके, दूर हो गए होंगे। बाकी भाई मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे ही कोई आप लोगों के लिए नोटिस आता है इस पेपर से रिलेटेड या जो प्रैक्टिकल फाइल्स है या वाइवा से रिलेटेड कोई भी नोटिस आता है, तो इस चैनल के ऊपर भाई आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी। जस्ट आप लोगों को क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ ना उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो thanks for watching creative study AK. और हाँ भाई, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को भाई ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स के अंदर शेयर कर दें ताकि जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी हेल्प हो सके। Again thanks for watching creative study AK.